कि अधाइध किश्ट रखर दिए आपके लिए और जधा अच्छे से वीडियो मैं ला सकूं तो फ्रेंट जीस कंपनी की आज मैं यहाँ बात ने वाला हूं बहुत लोग तो मैं रिजल्ट के उपर वीडियो लिखे आजा हूं उससे डिसाइड करने की कुछिस करेंगे लेकिन ये फ्रेंट्स हमिसा चलेगा माता-पिता की तरह है बल्कुल हमिसा चलेगा ओल वैल्यू जितनी भी वैल्यू में अभी दिखाने वाला हूं फ्रेंट्स वह सब लाक मे है लइक्समें और फ्रेंट्स यह आपको साम देगा कि मैं किस कंपनी की बात करने जा रहा हूं अमर राजिटरी एमरोन बैटरी के नाम से यह एक ऐसी बैटरी है जिसका नाम आपको इस नाम से बैटरी नहीं मिलेगी, आपको एमरोन बैटरी के नाम से बैटरी मिलेगी, यह बैटरी में सबसे इंपोर्टन क्यों बोलता हूं, बता है, किसी भी गाली चलाने वाले से आप पूछना, कि पहल वारा पता अमरोन बैटरी ही लगवा कि आओगे यह रिजन है एमरोन बैटरी का कि इसका प्राइस सबस्चे उपर क्यों है क्यों कि दूसरी बार में इसका एबटीजमेंट में यह कमने खचाहिनी करती है यह कस्टूमर के लिए ही काम करती है तो यह मैं बात कर चुका हूँ रिवेन्यू देख लेते हैं इसका कितना है रिवेन्यू लगातार यहां तक इंक्रीज हुआ फिर यह इंक्रीज हुआ और अचानक से थोड़ा सा स्लैटली कम हो गया यहां पर अधर इंकम अधर इंकम कितनी है देखिए यहां से यह 50% से इस क इसका सिफेक रिजान कम कें हुआ कंशन कैसे कम होगे कंशन इसलिए कम होगे कि फ्रेंड्स जो इनका एक जो प्लांट है वह अभी मुंबई हाइप कोड़ से पेंडिंग निया हाला कि वह अभी तक खुल गया है तो अगले कौर्टर में सब पॉजिटिव हो जाएगा पर अगर इंकम कम होगा है तो अभी इनका प्रॉफिट इंपक्ट नहीं हुगा है अब प्रॉफिट और लॉस पॉर्ट फॉर्म कंटिनियुन ऑपरेशन जितने भी ऑपरेशन चल रहा है यहां से इनका प्रॉफिट देख लेते हैं आपकी स्क्रीन के सामने यह देखिए 6,000, 20,000, 19,000, 18,000 और 12,000 यही वो मन्हूँ समय था जब आया जब केस लगा उसके वाद जब केस लगा तो यह वो समय था जब इसका केस हाई कोट ने इनका जो प्लांट था वो सीज कर दिया और यहां पर यह कौर्टर में बहुत ज़दा इंपक्ट आया तो अभी भी कोई डरने की बात नहीं है अब फ्रेंट्स कुछ लोग क्या होंगे कि 5% गिरा 1% गिरा लोगों ने एवरेज कर लिया उसका 900 रुपरे में खरीद के पता लगा 850 में सारी रिपम करीद के एवरेज कर लिया इस तरीके से एवरेज नहीं किया जाता है एवरेज कर किजिए डेट फंड में इंवेस्ट किजिए कहें भी इंवेस्ट किजिए लेकिन इक्विटी मार्केट से हट चाहिए मेरा मानना है फ्रेंट्स 50% तो नहीं कम से कम 10% जब आपकी प्रोफाइल नेगेटिव में जाए प्रोफाइल से मतलब है मेरा कि जब भी कोई शेर आप आप देख लेते हैं आगे चलते हैं कि यह आपने प्रोफिट आपने देखी लिए हैं यहां से कि अगर इंकम कम है प्रोफिट कम है तो इनकी एक्सपेंडीचर भी कम हुए है तो यह अच्छे चीज है और नीचे चलते हैं थोड़ा ता अब इनका अर्निंग पर शेर सब्सक्राइब देखिए कि इपीएस कितना है तीन से ग्यारा हो गया ग्यारा से साड़े ग्यारा ग्यारा फिर साथ अनिंग पर शेर भी बहुत ज़्यादा नहीं बिगड़ा है इनका चूकि प्लांट खुल गया है तो अगले क्वाटर में धमागेदा रिजल्ट आएंग थोड़ा सा उपर चलते हैं और थोड़ा सा स्कूरेटों करते हैं इसको उपर ले जाए और चार्ट देखिए एक वी का चार्ट है यह यहां से गिरा देक भीका चार्ट है और यह यह किरा है यह कब गिरा है वहीड कीаменाcyjशल यहां से एक रॉठ टेस्ट कर रहा अलगी इसले यह सुठोट तोड़ दिया तो मतलब है इस शेर को यहां पर अगला रेजिस्टैंस का यह पड़ता है 527 रॉपेश.47 पैसे यह रिजिस्टेंस है इसका अगला यह रिटेस्ट किया अगर यह यहां से बाउंस आया बैक आया यहां से तो फ्रेंट्स नौ सब पचास रुपए तक के टार्गेट आपको अकाम से लिए और अगर आपने एक कि जब मेरी प्रोपाइल या मेरा शेयर जब 10% नीचे जाएगा तभी मैं उसको एवरेज करूंगा तो आज भी रुपाई आपके पास पड़ा होगा फ्रेंट्स एवरेज किये यहां से कोई दिक्कत की बाद ने फ्रेंट्स यह शेयर सबसे बेस्ट शेयर है फ्रेंट्स बन